है ने तो आज की class हम लोग 10 क्लस कि नाइन और सेट 10 को देखेंगे अगर आपने पिछले तीन क्लास को नहीं किया तो मैंने लिंक डिस्क्रीब ना दुआ है आपको लिंक को कलिक करके देख लेना तो क्यूंकि व्याव क्यूंकि हम लोग जाएंगे आपको एक भी क्लास को मिस्स नहीं करना और अगर आपको अच्छी लेगा तो लाइक कर देना आपको शेर कर देना है और जो भी इस चैनल पर नहीं आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बिल्डाइगों प्रेस करना है ताकि जितनी भी क्लास हो सबकार क्यों सब्सक्राइब करेक्ट होगा मांसिक रूप से सवस्थ वैक्ति में होता है उसमें क्या होता तो यहां पर आपको राइटर सबताने है तो बिल्कुल प्रेक्ट हो जागा जिखने उर्जा होता है चलिए आप इससे तरह क्वेस्टन नोट तो को देखिए क्या बोला आपको 3 करेक्ट होगा जाए नियुक रामीं मकान कैसा प्रेक्ट होना चाहिए तो 3 में उससे उपरिक्त अहार कॉन से कौन सा इससी का सबसे उपयुक्त अहार है फोर में option नमर इसी बिल्कुल correct हो जागा जिए नि मा का दूद चलिए आप question 5 को देख लिए क्या बोला जा रहा है क्या बोला जा रहा है बेरी बेरी रोग किस तत्व की कमी से होता है यहाँ पर क्रेक्ट हो जागा है यहाँ पर option नमर डी बिल्कुल correct हो जाए खनेज लवन है चलिए आप next question देख लिए नि question number 8 क्या बोला जाए 8 में फटावर देखिए और राइटन से बताने की कोशिच कीजिए कौन सा option correct होगा जी हाँ तो question number 8B screen पर आ चुका है क्या बोला जा रहा है इनमें से कौन सा विटामिन रखत जमने को परवावित करता है तो option number C बिल्कु क्रेक्ट हो जाए जिखनी चार कैलोरी चलिए आप question number 10 को देख लिए क्या बोला जा रहा है सामान परसों में अस्तन पान शुरू कर देना चाहिए जिहां तो कब से शुरू कर देना चाहिए सामान परसों में 11 में राइटन सा उप्षिन मेर बी क्रेक्ट हो जाएगा निए एक घंटे के बीच में चलिए आप question number 12 को देख लिए क्या बोला जा रहा है जिरिश यह सरव साधन है जिखांसा दिरिश यह साधन है सी बिलकुल करेक्ट हो जाए गाने सी नेमा चले आप question of 14 को देख लीज़े क्या बोला जा रहा है रतोंदी नामक बीमारी किस वितामिन की कमी से होता है रतोंदी तो option यानि विटामिन ए बिल्कुल क्रेक्ट हो जाएगा चलिए विटामिन ए बिल्कुल क्रेक्ट हो जाएगा चलिए विटामिन सी की कमी से होता है तो यहां पर option number B and A इसकरवी रोग बिल्कुल correct हो जाएगा चलिए अब देख लिए next question question number 19 और आप लोग साथ साथ में आंसे बताएगे कौन सा option correct होगा पशुक परदत protein का सबसे उत्तम साधन है कौन सा पशुक परदत protein का सबसे उत्तम साधन है यहाँ पर option number A देख लेंगे क्या बोला जाए 21 में फटावर आटन साधन ही कौन सा option correct होगा बच्यों को पोलियो और DPT का booster dose किस आयू में दिया जाता है कौन सी उम्र में दिया जाता है option number B बिल्कुल correct हो जाएगा ने 16-24 महा की आयू में दिया जाता है अब question 22 को देख लिए क्या बोला जा रहा है सिर्का है जी हाँ तो सिर्का क्या है यहाँ पर option number A यहाँ अमलिय परदाद बिल्कुल correct हो जाएगा चलिए अब question 23 को देख लिए क्या बोला जाए 23 में फिर आटन साधन ही कौन सा option correct होगा विरुद्धू के लिए सबसे उप्यूक्त आहार कौन सा है जी हाँ तो कौन सा सबसे उप्यूक्त आहार है विरुद्धू के लिए तो 23 में रैटन सा option number C correct हो जाएगा ने मुलायम आहार चलिए अब question 24 को देख लिए क्या बोला जा रहा है एक मार्क किर पतार्थू की गुनवत्ता और सुद्धता तय करता है जी हाँ तो कौन से पतार्थू की करता है यहाँ पर option number C and E किरुशी पतार्थ बिल्कुल correct हो जाएगा चलिए अब question 25 को देख लिए क्या बोला जा 25 है टैटन सा बताईए ठाकान है अब question 26 को देख लिए क्या बोला जा रहा है आहर आयोजन करने से हम बचा सकते है जी हाँ तो हम क्या बचा सकते है यहाँ पर option number E and E धन एवंग समय बिल्कुल correct हो जाएगा चलिए अब question 27 को देख लिए क्या बोला जा रहा है जन में के समय भारती बच्ची की आउसत लंबाई होती है जी हाँ तो आउसत लंबाई कितनी होती है तो option number C यहनी 50 cm बिल्कुल correct हो जाएगा चलिए अब question 28 को देख लिए क्या बोला जा रहा है एक गरबवती महिला को परती दिन का आहर में कितनी कैलोडी चाहिए जी हाँ कितनी कैलोडी चाहिए तो 28 में राटन सों option number A correct हो जाएगा जी हनी पचीस सो कैलोडी जी हाँ तो हम लोग ने state 9 भी complete कर लिया है अब हम लोग आखरी state 10 को देखेंगे तो अभी आपको गलास के लास तक बनी रहना है और अगर अभी तक अपने class को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दिए और अपने दोस्तों में आपको हलान में शेयर कर दिना है वर्ष की आयू को कहते हैं यहाँ बैरा वर्ष कीdar कहते है यहाँ पर किया रहा भी ते हो जाएर, बच्च्योुके सामाजिक विकास, पर किसका सरवाधिक परभाह परता है किसका सरवादिक परवाव पड़ता है तो अप्शन नमर ए बिल्कुल कर्रेक्ट हो जाएगा नियुक्त पारिवारिक वातावरन का परवाव पड़ता है चलिए अब क्वेश्वर 3 को देख लिए क्या बोला जार तरी वें राइटन समद इक आप्शन करेक्ट होगा आती सार मेर्म है रगत में तत्व की कमी हो जाती है तो घ्रवस्ता में कौण से सbn हो जाए है कल शिम की लिए बिल्कुल क्रेक्ट हो जाएं कि चलिएक अब देख़एंगे नेक्स क्या बोलावर स्फार्त डेखें और थे क्योसियर क्योंसी तक होगा बोला जा रहा है आ आइस आइ मार्क होता है तो किस पर आइस आइ मार्क होता है यहां पे बिल्कुल हो जाए जाए यहां पर आप सी बिल्कुल हो जाता है ऐसे से पचने हो जाता है दूद बैक्टिर्या रहले हो जाता है और सी बिल्कुल को जाएगा भालने पर पक्सिंवर बनते हैं लेकिन बहुत देरी से बनता है तो आप्सिन में बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अंदे बत्य को पढ़ाने के लिए किस वीधी का परियोग करना चाहिए तो कौनसी वीधी का परियोग करना चाहिए तो आप्सिन नमर एनी ब्रेल वीधी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा चलिए अब क्रेश्टमर 12 को देख लिए क्या बोला चाहिए तो आप्सिन में लड़कों को कितनी कैलोरी उर जाकी आवसकता होती है तो आप्सिन नमर एनी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा चलिए अब देख लिए नेक्स्ट क्रेश्टमर 14 क्या बोला है जड़ा 14 में राइटर से बताईए और सुधियों के रूप में मिलाई जाती है तो यहां पर अप्सिन नमर एनी मक्षन से अधिक छाच का उस्चेश यह बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अब क्वेश्टमर 15 क मासिक वेतन परिवार की किस आयके अंतरगत आता है मासिक वेतन यहां पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा समय पूरा होने पर सिले सिलाए वस्त्रे कितने परकार के होते हैं यहां कितने परकार के होते हैं यहाँ पे option number C बिल्कुल correct हो जाएगा दिखानी बाहे एवंग अंताय वस्त्र हो जाएगा चलिए आप देखलेंगे next question ने question 20 क्या बोलाया 20 में फटाफर देखिए और राइटर से बताने की कोशिस कीजिए कौन सा option correct होगा चार युक्त कड़े साबून से धोए जा सकते है तो कौनसे वस्त्र है चार युक्त कड़े साबून से धोए जा सकते है यहाँ पे option number A बिल्कुल correct हो जाए दिखानी सूती वस्त्र है चलिए आप देखलेंगे next question ने question 21 क्या बोला जाए 21 में फटावर देखी रैटर से होता ही है किन वस्त्र को अर्ध वार्षिक देखवाल की जरूत है कौन से वस्त्र को अर्ध वार्षिक देखवाल की जरूत है यहाँ पे option number A यानिक कंबल बिल्कुल correct हो जाएगा चलिए आप question 22 को देख लिए क्या बोला जाए 22 में फटावर देखने से बताई है किस प्रकार के वस्त्र को dry cleaning कराने की आउसकता नहीं होती है किस प्रकार के वस्त्र को नहीं होती है तो 22 में option number C बिल्कुल correct हो जाएगा जिए जूट का वस्त्र है चलिए आप question 23 को देख लिए क्या बोला जाए 23 में कार्बोहाइडरेट का कार्या है जिहां तो और बिल्कुल correct हो जाएगा नि उड़्या परदान करना चलिए आप question 24 को देख लिए क्या बोला जाए 24 में और राटर स्रोथ ये कौन से आप्सर कर्रेक्ट होगा हमारे सरीर का कितना त्याही भाग जल है जिहां तो हमारे सरीर का जो दो त्याही भाग है वह जल है तो और बिल्कुल correct हो जाएगा चलिए आप question 26 को देख लिए क्या बोला जा रहा है राटर स्रोथ ये कौन से आप्सर कर्रेक्ट होगा कि यहां तो हम लोगों ने चार क्लास में प्रिवेस क्वेस को कंप्रीट कर लिया है अगर आपने इसे पिछले वाले तीन क्लास को नहीं किया तो आपको हाल में कर लेना जिखां क्यूंकि मैंने लिंक लिंक को clearly क करके अब कसे आपको इससे बाहर नहीं आएगा तो आपको कमेंट को क्र लिंक कर दिया है और मैंने लाइब कमेंट में भी पिन कर दिया है आप वहां से भी डारेक्ट ली जूर सकते हैं और जो भी डार्ट सो जो भी क्वेस्टन वहां से आप डारेक्ट ली क्लियर कर सकते हैं आपको जो भी सब्जेक्ट हो मैंने सबका 10 years previous question bank upload कर दिया है तो आपको चैनल के playlist में जा तो फिर भी लेंगे हम लोग अगली क्लास में तिल देन बाई बाई टाटा सी ओन दे नेक्स्ट क्लास